हेलो एवरीवन, देखिए नेक्स्ट टॉपिक करते हैं Measurement of Length। देखो इससे पहले आपने किए हैं प्रैक्टिकल Units, Length के, टाइम के, मास के, ये सब किए हुए हैं आपने, ठीक है। अब हम जो करने वाले हैं ये है Measurement of Length। Length की मेजरमेंट कैसे होती है, टाइम की मेजरमेंट और मास की मेजरमेंट, ये सब हमारे टॉपिक सभी रहते हैं, ठीक है। तो Measurement of Length की हम बात करते हैं तो Length क्या होती है। देखो कोई दो पॉइंट है मान लो ये, ठीक है, इनके बीच का जो ये डिस्टेंस है यही Length है इन दोनों के बीच की, या नहीं, यही है। तो देखो डेफिनेशन यही है, the length may be defined as the distance of separation between the two points in space। मतलब क्या, distance of separation between the two points, two points ही हैं और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो। तो यहाँ पर जो लाइन लिखी हुई है इन स्पेस, इन स्पेस का मतलब क्या, पूरे यूनिवर्स की बात हो रही है। अर्थ पे तो हो ही रही है बात, लेकिन Length Measurement की बात पूरे यूनिवर्स में हो रही है। मान लो यहाँ से हमें अर्थ से मून का डिस्टेंस मेजर करना है, या किसी प्लेनेट का डिस्टेंस मेजर करना है, या कोई स्टार है उसका डिस्टेंस मेजर करना है, ठीक है। तो ये सब क्या है, पूरे यूनिवर्स में तो आ गए। एक पॉइंट अर्थ मान लिया, दूसरा पॉइंट मून मान लिया, ठीक है। अब तो इनके बीच का जो ये डिस्टेंस है ये क्या है, Length होगी इनकी। क्लियर है इतनी बात, ठीक। तो इसलिए ये स्पेस का मतलब यहाँ पर आपको समझना है कि क्यों यूज़ किया है स्पेस, ठीक है। उसके बाद देखो दो तरीके हैं हमारे पास Length को मेजरमेंट करने के, एक तो होता है डायरेक्ट मेथड, एक होता है इनडायरेक्ट मेथड यहाँ पर, ठीक है। तो डायरेक्ट मेथड क्या है, डायरेक्ट मेथड वो है जिसको हम खुद मेजरमेंट कर सकते हैं बड़ी आसानी से। जैसे कि ये स्केल है, ठीक है, इस स्केल से हम ये मेजरमेंट कर सकते हैं दो पॉइंट्स की, हमें पता है, जैसे यहाँ पर ये अप्रोक्सीमेट फोर सेंटीमीटर का आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे हम कुछ डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं जिनको हम बोलते हैं ये क्या है, डायरेक्ट मेथड है कि हमारे पास कोई जैसे ये स्केल हो गया, ठीक है, और ये तो छोटा स्केल हो गया, इसी तरीके से जैसे इंच टेप हो गए बड़े, या फिर आपने देखे होंगे जिनको हम बोलते हैं हिंदी में फीते, ठीक है ना, वो काफ़ी Length होती है उनमें अगर आप देखो, जैसे रोड्स वगैरह को मेजरमेंट करते हैं जब, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये पता चला कि डायरेक्ट मेथड क्या होता है, जिसको खुद मेजर कर सकते हैं विद द इंस्ट्रूमेंट, किसी इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से। अब जैसे हमने कहा कि ये मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कितने हो सकते हैं डायरेक्ट मेथड में, तो देखो सबसे पहला तो है क्या, a metre scale for distance from ten की पावर माइनस थ्री मीटर से लेकर टेन की पावर टू मीटर तक। देखो टेन की पावर टू मीटर तो हो गया, मतलब कि हंड्रेड मीटर तक के ये होते हैं हमारे पास, जो जो ये हम कहते हैं ना इंच टेप वगैरह। इंच टेप तो छोटा सा ही होता है कपड़े वगैरह मेजर करने के लिए, जो हम फीते टाइप बात कर रहे हैं, ठीक है ना, तो वो थोड़े ज़्यादा होते हैं। जैसे हमने कहा अप्रोक्सीमेट कितने हंड्रेड मीटर तक की होती है, मतलब हंड्रेड मीटर तक की हम मेजरमेंट कर सकते हैं इसकी हेल्प से। तो ये मीटर स्केल जो है, इसकी जो हम जो मीटर स्केल हम बोल रहे हैं वो यही है, जैसे स्केल है ये, ठीक है, जो इसमें ये Measurements हो रही हैं, ठीक है, ये तो सेंटीमीटर में यहाँ, ये मीटर में भी हो सकती हैं। जैसे आपने देखा होगा अप्रोक्सीमेट हमने कितना बोला, हंड्रेड मीटर, हंड्रेड मीटर बहुत ज़्यादा होता है वैसे तो, ठीक है, इंच में हो गए, मीटर में हो गए, सेंटीमीटर में हो गए, इस तरीके से हमें पता है, ये सारी Measurements हमें पता है स्केल में, इंच टेप्स में इस तरीके से होती हैं, ठीक है। तो अब जो यहाँ पर ये टेन की पावर माइनस थ्री मीटर है, इसका मतलब क्या है, टेन की पावर माइनस थ्री मीटर क्या है कि सबसे छोटा डिस्टेंस कितना मेजर कर सकते हैं हम मीटर स्केल की हेल्प से, तो ये हम कर सकते हैं point one, zero point one centimetre.
समझ रहे हो? जैसे हमने सिखाया था आपको लीस्ट काउंट निकालना, ठीक है। लीस्ट काउंट आपको पता है मीटर स्केल का कितना होता है, 0.1 सेंटीमीटर। और जैसे आगे वर्नियर कैलिपर है या स्क्रू गोज या स्फेरोमीटर्स, ये सब हैं, ये आपको पता है ये कहाँ पर आप कर सकते हो, इनको देख सकते हो अपनी लैब्स में, प्रैक्टिकल लैब्स में आप देख सकते हो जाके कि, और अपने टीचर से पूछ भी सकते हो कि इनके हम किस तरीके से लीस्ट काउंट निकालते हैं, ठीक है। तो जैसे मीटर स्केल का हमें पता है 0.1 सेंटीमीटर का होता है। अब ये 0.1 सेंटीमीटर और ये 10 की पावर माइनस थ्री मीटर, ये क्या है, ये सेम ही चीज़ है। देखो कैसे 10 की पावर माइनस थ्री मीटर है, मैं यहाँ पर करके दिखाता हूँ। देखो माइनस थ्री मीटर है, इसको सेंटीमीटर में जब हम करेंगे तो किससे मल्टीप्लाई करते हैं, 100 से करते हैं। तो 10 की पावर माइनस थ्री है तो नीचे जाके ये 10 की पावर 3 बन जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और ऊपर क्या है, 100 रह गया, ठीक है। अब देखो जरा, ये 10 की पावर 3 है, ऊपर 100 है। 10 की पावर 3 को देखो दिखाई दे रहा है ये, अब देखो ये, ये 100 हो गया यहाँ पर, ये 10 की पावर 3 हो गया, और 100 ये रहा। 10 की पावर 3 को मैं 1000 लिख सकता हूँ, और दो जीरो से दो जीरो को ही one by ten, one by ten को क्या लिखता हूँ मैं, 0.1। तो 0.1 सेंटीमीटर ही क्या है हमारा, ये 10 की पावर माइनस थ्री मीटर है, तो इसमें कंफ्यूज ना होना। ज़्यादा से ज़्यादा लेंथ कितनी, 100 मीटर की, और कम से कम, कम से कम ये आपको पता ही है यहाँ पर जो स्केल होता है आपका, ये जो आपके पास 0 से 1 के बीच में कितनी लाइन्स हैं, ये 10 लाइन्स हैं। तो ये जो बिल्कुल एक जो 0 के बाद जो एक छोटी लाइन है यहाँ पर, अगर आप देखोगे अपने स्केल में खुद से, तो ये 0.1 सेंटीमीटर होता है। यानी कि छोटी मेजरमेंट मीटर स्केल से हम कितनी कर सकते हैं, 0.1 सेंटीमीटर की कर सकते हैं। क्या इतनी बात क्लियर है? तो मीटर स्केल में ये स्केल भी आ गए जो आपके पास होते हैं, ठीक है, और इंच टेप्स आ गए, फीते आ गए, ये सब क्लियर। जो आपको पता है नॉर्मली मेजरमेंट जिससे होती है वो मीटर स्केल ही होता है, ठीक। उसके बाद आते हैं जो प्रैक्टिकल लैब्स में यूज़ करते हैं हम लोग, वो होते हैं वर्नियर कैलिपर। ये जो होते हैं बहुत ही छोटी चीज़ों की मेजरमेंट के लिए, मतलब जिनकी लेंथ बहुत ही छोटी है उनको मेजरमेंट करने के लिए काम आता है। तो वर्नियर कैलिपर जो है 10 की पावर माइनस फोर मीटर, छोटे से छोटा ये इतना मेजर कर सकता है। मतलब ये क्या है, इसका जो लीस्ट काउंट है ना वो इतना होता है, 0.01 सेंटीमीटर होता है, और ये 0.01 ही 10 की पावर माइनस फोर है। देखो कैसे, 10 की पावर माइनस फोर मीटर को मैं सेंटीमीटर में करूँगा तो 100 से मल्टीप्लाई, और ये 10 की पावर 4 जब नीचे जाएगा तो प्लस का 4 बन जाएगा, और ऊपर क्या है ये 100 है ही यहाँ पर। अब 10 की पावर 4 है जो, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, 10,000 लिख सकता हूँ, और ये दो जीरो इससे गई, तो one by hundred, one by hundred कितना होता है, 0.01 होता है। तो ये सेंटीमीटर, ये 10 की पावर माइनस फोर यही है। तो इसका लीस्ट काउंट जो होता है वर्नियर कैलिपर का वो कितना होता है, 0.01 सेंटीमीटर। जैसे मीटर स्केल में 0.1 छोटे से छोटा मेजर कर सकते हो, वर्नियर कैलिपर में आप 0.01 सेंटीमीटर तक की भी लेंथ को मेजर कर सकते हो। क्या इतनी बात क्लियर है? थर्ड पार्ट में चलते हैं। थर्ड क्या है हमारे पास, स्क्रू गोज होता है और स्फेरोमीटर। देखो स्क्रू गोज जो होता है वो मेजरमेंट करते हैं, जैसे बहुत ही पतली वायर है उसकी डायामीटर को मेजर करना है, आप देख लेना अपनी प्रैक्टिकल लैब्स में, ठीक है, नहीं तो आप सर्च कर लेना नेट पे आपको दिख जाएंगे, ठीक है। तो जो पतली सी वायर होता है उसका डायामीटर मेजर करने के काम आता है स्क्रू गोज, ठीक है। और इसका जो लीस्ट काउंट होता है, जो हम कहते हैं, जो इसमें लिख रखा है 10 के पावर माइनस फाइव मीटर तक मेजर कर सकता है, तो ये बहुत ही छोटी लेंथ है। कैसे, 10 के पावर माइनस फाइव मीटर होता है आपका zero point zero zero वन सेंटीमीटर। जैसे ये जीरो वन था, यहाँ पर ये दो जीरो वन सेंटीमीटर, ये टेन की पावर माइनस फाइव मीटर होता है। इसको भी आप करके देख सकते हो। टेन की पावर माइनस फाइव मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई, और टेन की पावर फाइव नीचे जाएगा तो ये प्लस का बन जाएगा, और ये हंड्रेड है यहाँ पर, और ये हंड्रेड, और टेन की पावर फाइव का मतलब क्या है यहाँ पर आपके पास, वन के आगे कितनी zeros, five zeros, one two three four and five, ठीक है। जैसे आप वन अपॉन में टेन की पावर थ्री करते हैं तो टेन की पावर थ्री मतलब क्या होता है, थाउजेंड, वन के आगे थ्री जीरो, ऐसे ही टेन की पावर फाइव मतलब क्या है, वन के आगे फाइव जीरोस। और ये देखो दो जीरो से ये दो जीरो गई, कितना बच रहा है आपके पास यहाँ, वन अपॉन में थाउजेंड, और वन अपॉन में थाउजेंड क्या होता है, zero point zero zero one, zero point zero zero one, thousand है ना, समझ रहे हो, हंड्रेड होता तो पॉइंट जीरो वन, और ये थाउजेंड आ गया तो point zero zero one centimetre. इस तरीके से ये टेन की पावर माइनस फाइव मीटर यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। ऐसे ही स्फेरोमीटर भी होता है। स्फेरोमीटर जैसे किसी की मोटाई मेजर करने के लिए यूज़ होता है। अब आपको कहोगे ये तो Length मेजर करने के लिए हो रहा था, ये अब थिकनेस को कैसे मेजरमेंट, देखो थिकनेस हो गई, मोटाई हो गई जिसे हम बोल रहे हैं, या फिर Length हो गई, या हाइट हो गई। जैसे ये हाइट है मान लो किसी चीज़ की, ठीक है, तो ये है तो एक ही चीज़ ना, इसको हाइट बोल दूँ, Length बोल दूँ, अगर हम मेजरमेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है, मेजरमेंट तो इसी चीज़ से होगी ना। जैसे मान लो स्केल से मैं कोई चीज़ मेजर कर रहा हूँ, अगर ऐसे है तो इसकी भी मेजरमेंट उसी स्केल से होगी और इसकी भी मेजरमेंट उसी स्केल से होने वाली है, ठीक है। तो इसलिए इसमें कंफ्यूज नहीं होना, हाइट हो गई या फिर थिकनेस हो गई या फिर Length हो गई, वो सब एक ही बात है यहाँ पर मेजरमेंट ऑफ Length में, ठीक है। तो स्फेरोमीटर किसी भी चीज़ की मोटाई जो है मेजर करने की, जैसे मोस्टली ये किस में हम यूज़ करते हैं लैब्स में, जो आपके कनकेव लेंस, कन्वेक्स लेंस, ये सब चीज़ें होती हैं, इनकी थिकनेस को मेजरमेंट करने के लिए ये यूज़ होते हैं, ठीक है। क्लियर है इतनी बात या नहीं बताओ? तो ये स्फेरोमीटर्स हो गए, ठीक है, और ये स्क्रू गेज हो गए। लेकिन स्फेरोमीटर का जो लीस्ट काउंट होता है ना, वो इतना होता है, zero point zero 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 two five centimetre ये होता है, ठीक है। तो ये वाली कहानी जो है यहाँ पर नहीं बताई गई है, ठीक है, लेकिन आपको वैसे बता रहा हूँ ये कि ये ये होता है, इसका स्फेरोमीटर का लीस्ट काउंट ये होता है, ये इतना भी मेजरमेंट कर सकता है, ये तो बहुत ही छोटी वैल्यू हो गई, ठीक है। तो स्क्रू गेज और स्फेरोमीटर के बारे में भी हमें पता चल गया। तो ये सब कहानियाँ क्या हैं जिनको हम खुद इनकी हेल्प से मेजर कर सकते हैं, ये होते हैं डायरेक्ट मेथड, ठीक है, ये क्या है, डायरेक्ट मेथड है। अब इनडायरेक्ट मेथड क्या होता है? इनडायरेक्ट मेथड वो मेथड जैसे कि हमें यहाँ से मून का डिस्टेंस को मेजर करना है। अब आप यहाँ खड़े होके एक सिरे पे जो है इंच टेप को बांध दो और दूसरे सिरे को लेके जाओ वहाँ तक, तो इतना बड़ा तो इंच टेप भी नहीं है ना फीता है आपके पास, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है उड़ोगे कैसे वहाँ तक, समझ रहे हो? तो चलो ये तो मजाक की बात थी। मेन ये बात है कि इनडायरेक्ट मेथड्स क्या हैं कि जिनको आप नहीं मेजर कर सकते हो, ठीक है। तो वो हम कैसे मेजर करें, मतलब मेरा कहने का मतलब है कि आप मेजर नहीं कर सकते, मतलब क्या इनकी हेल्प से, जो स्केल वगैरह है, ये इंच टेप्स वगैरह, इनकी हेल्प से नहीं मेजर हो सकता ये, इनको मेजर करने का तरीका दूसरा होगा। तो इसको हमने क्या बोल दिया, इनडायरेक्ट मेथड, जो हम डायरेक्टली मेजर नहीं कर सकते इनको, ठीक है, इनडायरेक्ट वे में हम इसको मेजर करेंगे। तो वो मेथड्स जो हैं हमारे इनडायरेक्ट मेथड्स हैं, और ये कहाँ मेजरमेंट होते हैं, बहुत ही लार्ज डिस्टेंसेस को मेजरमेंट करने के लिए जो यूज़, जो कहानी है हमारी वो क्या है, इनडायरेक्ट मेथड्स हैं, ठीक है। इनमें इनडायरेक्ट मेथड्स में कई सारे मेथड्स आ जाते हैं, जैसे हमारा पैरालैक्स मेथड होता है, लेज़र मेथड हो गया, radar method, echo method, sonar method, ये सब, ठीक है। जैसे प्लैनेट्स की मेजरमेंट करते हैं तो हम मोस्टली पैरालैक्स मेथड से करते हैं, ठीक है। जैसे बहुत ही लार्ज डिस्टेंस की मेजरमेंट करनी है, जैसे सी में करनी है तो वो सोनार मेथड हो गया। इस तरीके से इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो देखो इनडायरेक्ट मेथड में यही लिखा हुआ है कि these methods are use to measure the large distances such as the distance of the planet और the star from the earth. तो इनडायरेक्ट मेथड्स क्या हैं जो कि हम यूज़ करते हैं लार्ज डिस्टेंसेस को मेजर करने के लिए, जैसे कि डिस्टेंस हो गया प्लेनेट का या स्टार का फ्रॉम द अर्थ। उसके बाद लिख रखा है there are various indirect methods to measure the large distances. इस, बहुत ही इनडायरेक्ट मेथड जो है हमारे पास वो कई सारे हैं। क्या है वो, पैरालैक्स मेथड हो गया, लेज़र मेथड हो गया, radar method, echo method, sonar method, ये सब जो हैं इनडायरेक्ट मेथड्स हैं लार्ज डिस्टेंसेस को मेजर करने के लिए। क्लियर है इतनी बात, बताओ समझ में आया। अब इसमें हमारे पास जो पैरालैक्स मेथड है ये important है, ठीक है, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आते हैं paper में, तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं, ठीक है। तब तक के लिए आप इसको पढ़ो। Measurement ऑफ Length में डायरेक्ट मेथड होते हैं और इनडायरेक्ट मेथड होते हैं, तो बड़ा सिंपल है, डायरेक्ट में क्या होता है और इनडायरेक्ट में क्या होता है, तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। क्लियर। चलो नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पैरालैक्स मेथड करेंगे। क्लियर, ओके जी, थैंक यू।